पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, ठीक है। फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है आपके सामने। देखें, कथन है, कथन कारण वाले क्वेश्चन है। शुद्ध वायु मनुष्य के जीवन के लिए आवश्यक है, ठीक है। इसका कारण बताया जा रहा है, अशुद्ध वायु में सांस लेने से वायु के साथ रोगाणु भी शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और व्यक्ति को रोगग्रस्त कर देते हैं। ए आर दोनों सही है और आर ए की यदि सही व्याख्या है आप ए ऑप्शन चूज करेंगे। ए आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं है तो आप बी ऑप्शन चूज करेंगे। ए सही और आर गलत है तो सी ऑप्शन पे जाएंगे और ए गलत तथा आर सही है तो डी ऑप्शन पे जाएंगे। देखिए, शुद्ध वायु मनुष्य के जीवन के लिए आवश्यक है। शुद्ध वायु की बात कर रहे हैं तो ये क्या है, मनुष्य के लिए आवश्यक है। मनुष्य आराम से जो है खुले हवा में, शुद्ध वायु के अंदर अपने आप को जो है बहुत कंफर्टेबल फील करता है। मन से, मस्तिष्क से, तन से, तीनों ही तरीके से वो क्या करता है, अपने आप को स्वस्थ महसूस करता है। और जितनी भी क्रियाएं होती हैं, जितने भी कार्य होते हैं, सभी को इक्वली जो है उसका जो फंक्शनल वे है वो कहीं ना कहीं उसके कंफर्ट जोन में होता है, वो बहुत अच्छा फील करता है। कारण इसका बताया जा रहा है, अशुद्ध जल में सांस लेने से, सॉरी अशुद्ध वायु में सांस लेने से वायु के साथ रोगाणु भी क्या होते हैं, शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और व्यक्ति को क्या कर देते हैं, रोगग्रस्त कर देते हैं। तो यहाँ शुद्ध वायु की बात हो रही है, मनुष्य के जीवन के लिए आवश्यक है और कहीं ना कहीं इसी शुद्ध वायु के बारे में एक्सप्लेनेशन आगे चल रहा है कि यदि ये अशुद्ध हो जाती है तो वायु में सांस लेने से वायु के साथ रोगाणु भी शरीर में चले जाते हैं, जिसका कारण होता है, इसका कारण या इसका जो परिणाम होता है वो हमारे शरीर को रोगग्रस्त कर देना हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए सही है और कहीं ना कहीं ए आर दोनों सही हैं और एक दूसरे की व्याख्या कर रहे हैं, तो ए आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या है। ए ऑप्शन क्या होगा इस प्रश्न के लिए सही जवाब होगा, पहले क्वेश्चन का आंसर। दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए, दूसरे क्वेश्चन पे आने से पहले जैसा कि मैंने आपको बोला, यदि शुद्ध हवा में व्यक्ति जो है सांस लेने की कोशिश करता है तो आप देखें कितना खुलापन महसूस करता है व्यक्ति अपने आप को मन, मस्तिष्क और आत्मा, याद रखिएगा मन, मस्तिष्क, आत्मा और इनके साथ ही साथ शरीर से भी जो है वो स्वस्थ महसूस करता है। और यदि इस तरह के महसूस होने की, यानी कि व्यक्ति को यदि ऐसी फीलिंग आती है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं और ज्यादा एक्टिव होता है और ज्यादा खुशहाल या खुश मन से जो है अपने सारे कार्यों को करता है। वहीं हमारे घर में सारी सुविधाएं मौजूद हों, हमारे घर में सारी सुविधाओं मौजूद हों, सारे संसाधन हमारे पास मौजूद हो, सब कुछ हो, लेकिन यदि हम अच्छे से जो है वो सांस नहीं ले पा रहे हैं, यदि हमारा सिर पूरे टाइम भारी भारी रह रहा है, तो कहीं ना कहीं सारी सुविधाओं के बावजूद भी हम पूरे कार्य अच्छे से नहीं कर पाते हैं। और इसका रीजन यही है, क्यों? क्योंकि हम जहां सांस ले रहे हैं वहां जो सांस में जो वायु हम ग्रहण कर रहे हैं वो क्या है, अशुद्ध है। तो शुद्ध और अशुद्ध के बीच का डिफरेंस जो है ये कहीं ना कहीं व्यक्ति की क्रियाशीलताओं से हमें पता चल जाता है, ठीक है। सेकेंड नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं।
डैश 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 नग्न आँखों से नहीं दिखते, इन्हें देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग किया जाता है। कौन कौन? ए है जीवाणु, बी है विषाणु, सी है कवक या डी है उपरोक्त सभी। ये दो नंबर का क्वेश्चन है तो आप टू मेंशन करेंगे। नग्न आँखों से नहीं दिखते, इन्हें देखने के लिए हमें क्या करना होता है? सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करना होता है। इस सूक्ष्मदर्शी के प्रयोग से जीवाणुओं को हम देख सकते हैं, विषाणुओं यानी कि वायरस से देख सकते हैं और फंगई को भी देख सकते हैं। जबकि यदि हम अपने आँखों से, खुली आँखों से, नग्न आँखों से यदि इनको देखने की कोशिश करें तो हम कभी भी इनको नहीं देख पाते हैं। तो इनको देखने के लिए हमें सूक्ष्मदर्शी का प्रयोग करना होता है। उपरोक्त सभी क्या है, इस प्रश्न का सही जवाब है। ठीक है, नेक्स्ट है ये तीसरा प्रश्न, कथन कारण वाले प्रश्न है। कथन है प्रत्येक व्यक्ति में रोगाणु रोग उत्पन्न नहीं करते हैं। इसका कारण है हर व्यक्ति के रक्त में प्रतिपिंड यानी कि एंटीबॉडी पाई जाती है। ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है तो ए के लिए जाएँगे। ए आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं है तो बी पे जाएँगे। ए सही आर गलत है तो सी पे जाएँगे। ए गलत और आर सही है तो डी पे जाएँगे। प्रत्येक व्यक्ति में रोगाणु रोग उत्पन्न नहीं करते हैं, ठीक है। प्रत्येक व्यक्ति के अंदर रोगाणु यदि प्रवेश भी करते हैं तो रोग नहीं उत्पन्न करते हैं। ये क्या है? सही है। भाई जिस, जिसके शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता होगी उसके शरीर में तो रोगाणु कुछ नहीं कर पाएँगे। वो आएँगे जरूर, शरीर में प्रवेश जरूर कर सकते हैं, लेकिन शरीर को रोगी नहीं बना सकते। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि हर व्यक्ति के शरीर में जाए और हर व्यक्ति को रोगी बना दे। जिसके अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमताएँ हैं उस रोग के प्रति, उनको वो रोगी नहीं बना सकते हैं। तो ये कथन क्या है? करेक्ट है। हर व्यक्ति के रक्त में एंटीबॉडी पाई जाती है, ठीक है। हर व्यक्ति के रक्त में क्या पाई जाती है? एंटीबॉडी पाई जाती है। ये कथन भी जो है वो सही है। हर व्यक्ति के शरीर में जो है वो क्या होती है? एंटीबॉडी पाई जाती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं हिंदी में? प्रतिपिंड कहते हैं। देखिए शब्द भी बड़े टिपिकल टिपिकल हैं, इन शब्दों को थोड़ा सा याद रखिएगा। एंटीबॉडी से सभी रूबरू हैं, प्रतिपिंड शब्द ना कोई कहता है ना कोई सुनता है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे जो टिपिकल शब्द होते हैं, शब्दावलियां होती हैं, टर्मिनोलॉजी का ज्ञान होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि ऐसी ही टर्मिनोलॉजी हमारे क्वेश्चंस में आ जाती है और हम इंग्लिश वाले वर्जन को देखते नहीं हैं। इंग्लिश में जो क्वेश्चन हमारा दिखता है या लिखा हुआ होता है हम उसको पढ़ने की कोशिश नहीं करते हैं, और हिंदी वाला पढ़ करके ऐसे जो शब्दावलियां आती हैं, यदि हम इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, यदि ये कहीं ना कहीं कंफ्यूजन क्रिएट करता है तो हमारा अर्थ का अनर्थ जो है वो आंसर हम लोग करके चले आते हैं। तो थोड़ा सा इन पे ध्यान रखना होगा। सो, प्रत्येक व्यक्ति में रोगाणु रोग उत्पन्न नहीं करते हैं, बिल्कुल करेक्ट है। हर व्यक्ति के हर व्यक्ति के रंग रक्त में प्रतिपिंड यानी कि एंटीबॉडी पाया जाता है। तो पहले वाले में यदि हम लोग देखें तो यहाँ पे रोगाणुओं की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पे रोगाणुओं की वरीयता दी जा रही है या उसके बारे में जो है कहीं ना कहीं एक्सप्लेन किया जा रहा है, उनकी विशेषता, उनके बारे में, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, उनके लक्षण या जो भी हैं उनके बारे में यहाँ पे बताया जा रहा है। जबकि दूसरा हम लोग आते हैं जो कारण है, तो कारण जो है वो प्रतिपिंड यानी कि एंटीबॉडी के ऊपर डिपेंडेंट है। तो सही तो दोनों ही है, लेकिन दोनों जो है वो आपस में एक्सप्लेन नहीं कर रहे, ना ये प्रतिपिंड के बारे में बता रहा है और ना ही ये जो है रोगाणु के बारे में बता रहा है। ये रोगाणु के बारे में अलग बता रहा है, ये एंटीबॉडी के बारे में अलग बता रहा है। तो दोनों क्या है, सही है, लेकिन एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं। बी आंसर जो है इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा, ठीक है। बी ऑप्शन क्या होगा, इस प्रश्न का सही जवाब होगा। नेक्स्ट चौथे क्वेश्चन पे आते हैं। देखें ये हमारे जो है शरीर के अंदर ये एंटीबॉडीज होती हैं, इस तरह की एंटीबॉडीज होती हैं। आप देखें खुश हो जाए थोड़ा सा कि आपके शरीर के अंदर जो है, चाहे आप गोरे हैं, चाहे काले हैं, चाहे सांवले हैं, चाहे जैसे भी हैं, छोटे हैं, मोटे हैं, नाटे हैं, लंबे हैं, जैसे भी हैं, लेकिन इतना प्यारा सा प्रतिपिंड जो है आपके शरीर के अंदर पाया जाता है, ठीक है। ये एंटीबॉडी आपकी। नेक्स्ट चौथे नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। वायु द्वारा सांस के माध्यम से फैलने वाला रोग है। वायु के द्वारा सांस के माध्यम से फैलने वाला रोग है तपेदिक, निमोनिया, जुकाम या उपरोक्त सभी। वायु के द्वारा, ठीक है, वायु के द्वारा श्वास के माध्यम से, याद रखिएगा, श्वास के माध्यम से फैलने वाला जो रोग है तपेदिक भी है, निमोनिया भी है और जुकाम भी है। याद रखिएगा, वायु के द्वारा जब हम सांस लेते हैं तो उस सांस में जो वायु ग्रहण करते हैं उसके साथ कहीं ना कहीं ये रोगाणु हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और हमारे शरीर में तपेदिक, निमोनिया और जुकाम जैसे कहीं ना कहीं रोग के लक्षण प्रकट होते हैं। तो उपरोक्त सभी क्या होगा, इस प्रश्न का सही जवाब होगा। नेक्स्ट आते हैं पांचवें प्रश्न पे। वेरियोला वायरस से होने वाला रोग है। वेरियोला वायरस से होने वाला रोग है ए चिकन पॉक्स, बी चेचक, सी खसरा या डी उपरोक्त सभी। तो वेरियोला वायरस की बात करते हैं। वेरियोला वायरस से जो है चेचक यानी कि smallpox जो है वो रोग होता है। आपको दर्शन कराती हूँ, यही है वो, दुनिया वालों देखो, यही है वो जो हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता है, हमारे श्वास के माध्यम से वायु के अंदर आ, मिल करके या वायु के साथ जो है वो घुसता है और हमारे शरीर को जो है वो चेचक से प्रभावित करता है, ठीक है, चेचक से प्रभावित कर देता है। यदि चेचक के या वेरियोला वायरस से यदि लड़ने की क्षमता हमारे अंदर पहले से है, यदि रोग प्रतिरोधक क्षमता है, तब तो हम फाइट कर पाते हैं इससे, और यदि ये क्षमता नहीं है तो ये खूब अच्छे से हमारे शरीर के अंदर बढ़िया से एकदम जम के तांडव करता है, खूब बढ़िया से तांडव करता है और ये करता ही रहता है और तब तक करता है जब तक कि हमारे शरीर को अंदर से बिल्कुल कमजोर खोखला नहीं बना देता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा वेरियोला वायरस है। चले नेक्स्ट आते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पे। चेचक रोग से ग्रसित व्यक्ति के शरीर में इनके लिए प्रतिरक्षा होती है, किसके लिए?
चेचक रोग से ग्रसित व्यक्ति के शरीर में इसके लिए प्रतिरक्षा होती है। कितने वर्ष के लिए? दो वर्ष के लिए, पाँच वर्ष के लिए, बीस वर्ष के लिए या जीवन भर के लिए? चेचक रोग से ग्रसित व्यक्ति, जिस व्यक्ति को चेचक एक बार हो जाता है, ठीक है, जिस व्यक्ति को चेचक एक बार हो जाता है उस व्यक्ति के अंदर इस रोग के प्रति यानी कि वेरियोला वायरस के प्रति कहीं ना कहीं जो प्रतिरक्षा है ये पूरे लाइफ के लिए जो है वो क्या हो जाती है, उत्पन्न हो जाती है, ठीक है, जीवन भर के लिए जो है ये प्रतिरक्षा उसके पास होती है। विरले ही एक्सेप्शनल केसेस में ही कोई विशेष व्यक्ति है जिसको ये एक बार होने के बाद दोबारा कभी हुआ हो। हालाँकि ऐसा कुछ कहीं मैंने नहीं सुना, नहीं, मैंने नहीं पढ़ा, लेकिन जो है यदि ऐसा है तो ये बहुत बहुत आप ये मानिए कि बहुत विरले ये केस जो है वो पाया जा सकता है। अदरवाइज जिसको एक बार हो गया उसको दोबारा ये रोग नहीं होता है, याद रखिएगा। सो जो प्रतिरक्षा डेवलप हो जाती है, प्रतिरक्षा जो बन जाती है इस रोग के प्रति, वो एक बार होने के बाद जीवन भर के लिए जो है वो शरीर में बन जाती है। नेक्स्ट आइए सातवें नंबर का क्वेश्चन, चेचक के टीके की खोज कब हुई? उन सत्रह सौ नब्बे में, सत्रह सौ पंचानवे में, सत्रह सौ अंठानवे में या सत्रह सौ नवासी में, ठीक है, 89 में, ओके, सत्रह सौ नवासी में, नब्बे, पंचानवे, अंठानवे, नवासी। चेचक के टीके की खोज, चेचक के टीके की खोज कब हुई? तो कब हुई याद रखिएगा, ये सत्रह सौ अंठानवे में हुई। कब हुई? सत्रह सौ अंठानवे में हुई। कहीं कहीं पे आप खोजेंगे तो किसी किसी पुस्तक में जो है ये आपको सत्रह सौ छियानवे भी मिलेगा, ठीक है। किसी पुस्तक की छोड़िए, यदि आप गूगल पे भी जाएँगे ना, गूगल सर्च करेंगे, यदि गूगल सर्च भी करेंगे ना तो ये आपको ज्यादातर जगहों पे सत्रह सौ छियानवे मिलेगा, तो इस पे हमें नहीं जाना है, ठीक है। सत्रह सौ छियानवे पे हमें नहीं जाना है, सत्रह सौ अंठानवे है हमारी जो मौलिक पुस्तकें हैं, हमारी जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की किताबें हैं, चाहे हम यूपी की बात करें, चाहे राजस्थान की बात करें, कहीं पे भी, उनमें जो है सत्रह सौ अंठानवे दिया हुआ है और सेवनटीन नाइनटी एट ही करेक्ट आंसर है और इसी को हमें याद रखना है। याद रखिएगा ये जो है आप हालाँकि टेस्ट के बाद आप लोग जो है क्विज होता है, कहीं पे क्वेश्चन करते हैं, एक्सप्लेनेशन देखते हैं, लेकिन उसके बाद आप गाइडों से उसको मिलाने लगते हैं या ऐसे सोर्सेज से मिलाने लगते हैं जहां पे रैंडमली मिस्टेक्स हो सकती हैं, गलतियां हो सकती हैं। आप हमेशा जब भी मिलाया करें, जो मौलिक पुस्तकें आपकी हैं, जो आपके इलेवन ट्वेल्थ नाइन टेंथ में चलती हैं, जो ग्रेजुएशन में चलती हैं, जो पीजी में चलती हैं, जो महाविद्यालय विश्वविद्यालयों में चलती हैं, ऐसी किताबों को ऑथेंटिक राइटर्स की किताबों से जो है आप कंटेंट को सदैव क्रॉस चेक किया कीजिए, गाइडों से मत चेक किया कीजिए, या इस तरीके के शॉर्ट ट्रिक आप गूगल वगैरह से सर्च करने का मत अपनाइए। गूगल जो है आप लोगों को पता नहीं, गूगल कीवर्ड्स लेता है, जहाँ पे जिस भी पेपर में जहाँ पे भी जो है ये पब्लिश होगा, अब उसको क्या पता है कि ये गलत पब्लिश है या सही पब्लिश है, वो तो आप जैसा सर्च करोगे वैसा आपके सामने रिजल्ट ला करके दे देगा और आप हो जाते हो कंफ्यूज। तो या तो ऑथेंटिक किताबें आप पढ़ रहे हो तो इन सब चीजों को नजरअंदाज करो, और अगर यही सब चीजें पढ़ना है तो फिर दिमाग से क्रॉस चेक करना बंद करो, फिर सीधा सीधा याद ही कर लिया करो, ठीक है। क्योंकि क्रॉस चेक करने में आप अगेन डिस्टर्ब होते हैं, फिर डिस्टर्ब होते हैं, फिर आप इधर उधर इधर उधर, ये होगा तो वो होगा, वो होगा तो वो, एक क्वेश्चन के पीछे पता नहीं कितना टाइम आप लोग लगा देते हैं, एक क्वेश्चन के पीछे पता नहीं कितना टाइम लगा देते हैं। इतनी देर में तो आप आगे के निन्यानवे क्वेश्चन अच्छी तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा सत्रह सौ, सत्रह सौ अंठानवे करेक्ट आंसर है और इसको हमेशा ध्यान रखिएगा, कहीं क्रॉस चेक करेंगे सत्रह सौ छियानवे आपको दिखेगा लेकिन सत्रह सौ छियानवे करेक्ट नहीं है, ये याद रखिएगा, सत्रह सौ छियानवे जो है वो करेक्ट नहीं है, ठीक है ना। चले आते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे, आठवें नंबर पे, चेचक का टीका लगने के बाद कौन सा लक्षण दिखता है? चेचक का टीका जब लगता है तो क्या सिम्टम्स दिखते हैं? बार बार व्यक्ति बेहोश होने लगता है, चेचक के स्थान पर चौबीस घंटे में सूजन आ जाती है, बेहोश भी होता है और सूजन भी आती है दोनों, और इनमें से कोई नहीं। देखो जब चेचक का टीका लगता है तो व्यक्ति बार बार बेहोश नहीं होता है, ठीक है ना। चेचक का टीका लगाने के बाद व्यक्ति बार बार बेहोश नहीं होता है, हाँ, लेकिन जिस स्थान पे जो बॉडी का पार्ट है जहां पे इंजेक्ट हुआ है व्यक्ति, हालांकि बाह में लगता है ये, तो जहां पे इंजेक्शन लगा है वहां पे 24 घंटे में, याद रखिएगा 24 आवर्स में जो है वो सूजन एक बार आ जाता है, ठीक है, 24 आवर्स में सूजन आ जाता है। देन थोड़े दिनों के बाद जो है वो एरिया थोड़ा सा स्वेल हो जाता है, फूल जाता है, फूलने के बाद उसमें थोड़ा सा मवाद भरता है, उसमें थोड़ा सा आपको पस जैसा लगेगा और सात आठ दिन के बाद जो है ये सूखता है, ऑटोमेटिक पपड़ी बन के हट जाता है। दैट मीन्स आप ये मानिए कि ये टीका जो है आपके शरीर में प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर चुका है, ठीक है। धीरे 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 ये जो सिम्टम्स दिखते हैं ये कहीं ना कहीं रोग रोधक क्षमताएं जो है आपके शरीर में विकसित होती हैं, इस वजह से ये सारे लक्षण आपको दिखते हैं। तो टीके के स्थान पर 24 घंटे में क्या आ जाती है, सूजन आ जाती है, ये इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आइए नौ नंबर के क्वेश्चन पे, चेचक के टीके से शरीर में प्रतिरक्षा होती है एक से दो साल तक, दो से चार साल तक, पांच से दस साल तक या जीवन भर के लिए। चेचक के टीके से शरीर में प्रतिरक्षा, ठीक है, चेचक के टीके से शरीर में प्रतिरक्षा। किसी ने मुझे अभी लिखा कि मैम यही क्वेश्चन, यही क्वेश्चन था मैम, यही क्वेश्चन था। नहीं बेटा, पहले वाला क्वेश्चन दूसरा था। पहले वाले में ये पूछा गया था कि यदि किसी को हो जाता है, यदि किसी को चेचक हो जाता है तो प्रतिरक्षा कितने दिन तक रहती है। तो याद रखिएगा, यदि हमें चेचक हो गया है, हम चेचक से एक बार प्रभावित हो चुके हैं, तो जीवन भर के लिए उसकी प्रतिरक्षा हमारे शरीर में, यानी कि उसकी जो एंटीबॉडी है वो हमारे शरीर में डेवलप हो चुकी है, हम हमेशा जो है उससे लड़ने के लिए तैयार हैं। लेकिन यदि हम लोग जो है इस इस प्रतिरक्षा को जो है कहीं ना कहीं पहले से प्रिकॉशनली जो है अपने शरीर में डेवलप करना चाहते हैं तो इसके लिए हम क्या करते हैं, टीका लगवाते हैं। क्या करते हैं, टीका लगवाते हैं, यानी कि वैक्सीन लगवाते हैं। तो इस वैक्सीन से कितने दिन, कितने सालों तक जो है हमारा शरीर प्रतिरक्षित रहता है, तो याद रखिएगा ये पांच से दस साल तक, ठीक है, पांच से दस साल तक जो है हमारा शरीर प्रतिरक्षित रहता है। हर पांच से छह साल, पांच से छह साल के बाद जो है इसका टीका लगवा लेना चाहिए, ठीक है, टीका लगवा लेना चाहिए। तो कहीं पे पांच से छह साल आपको मिलेगा, कहीं पे सात से आठ साल भी मिलेगा, कहीं पे आठ से दस साल भी आपको मिलेगा। आपको अलग-अलग पुस्तकों में अलग-अलग इस तरीके के स्टेटमेंट्स मिलेंगे, लेकिन पांच साल से लेकर के दस साल के मध्य जो है ये टीका जो है एक बार जरूर लगवा लेना चाहिए, ठीक है। तो ये कब तक जो है प्रतिरक्षा करता है हमारे शरीर में, तो याद रखिएगा पांच से दस साल। एक वैक्सीन जो आप लगवाते हैं वो पांच से दस साल शरीर में जो है वो रक्षा करता है, उसके बाद पुनः वापस लगवा लेना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आइए दसवें नंबर का क्वेश्चन, चेचक का टीका कौन लगवा सकता है? वृद्धजन लगवा सकते हैं, महिलाएं लगवा सकती हैं, बच्चे लगवा सकते हैं या सभी लगवा सकते हैं। चेचक के टीके की बात कर सकते हैं, कर रहे हैं, कौन लगवा सकता है? तो याद रखिएगा जब मैंने कहा कि हर पाँच से दस साल के बीच लगवाना चाहिए, तो हर पाँच से छह साल के बीच जो है हर व्यक्ति इसको लगवा सकता है। वृद्ध जन परिवार में उनको भी लगवाइए, महिलाओं को भी लगवाइए और बच्चों को भी लगवाइए। नहीं लगवाएंगे तो एक व्यक्ति को यदि होगा तो जब भी वो सांस लेगा, सांस लेगा, छींकेगा, खांसेगा, तो वो वायु के माध्यम से जो है इस तरीके के रोगाणु दूसरे के सांसों के द्वारा जो है शरीर में प्रवेश कर जाएंगे। तो बहुत जरूरी है कि परिवार के सभी सदस्यों को समय रहते इस तरीके की वैक्सीन दे दी जाए, ठीक है। नेक्स्ट आइए ग्यारहवें नंबर के क्वेश्चन पे, कथन कारण का क्वेश्चन है। नहीं, कथन नहीं है, कथन कारण का नहीं है। चेचक से संबंधित कथनों पर विचार करना है, ठीक है। चेचक से संबंधित यहाँ पे कथन दिए हुए हैं, इनको हमें देखना है कि इसके बारे में क्या पूछा जा रहा है। पहला है, चेचक का टीका लगाने के बाद साधारण रूप में चेचक नहीं होता है। दूसरा है, यदि होता भी है तो इसका असर ज्यादा नहीं होता है। तीसरा है, यह टीका बाह में लगाया जाता है। अब इसमें पूछा जा रहा है कौन सा कथन असत्य है। ए है एक तथा दो, बी है दो तथा तीन, सी है एक दो तथा तीन और डी है इनमें से कोई नहीं। चेचक का टीका लगाने के बाद साधारण रूप से चेचक नहीं होता है। हमने अभी पहले के कई क्वेश्चंस में इस बात को डिस्कस कर लिया कि जब भी जो है हम लोग चेचक का टीका लगवाते हैं तो चेचक का टीका लगाने के बाद उस रोग के प्रति हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है, जिससे दोबारा जो है इस तरह की बीमारी या इस तरह का रोग जो है हमें नहीं होता है, ठीक है, ये नहीं होता है। लेकिन यदि इन केस, ठीक है, इन एनी सिचुएशन कुछ ऐसे यदि स्पेसिफिकली किसी को भी यदि ऐसे किसी को हो भी जाता है तो इसका असर जो है, यदि उस व्यक्ति को टीका लगा हुआ है तो इसका असर ज्यादा नहीं होता है। क्या है? सही है। यह टीका बाह में लगाया जाता है, यह टीका बाह में लगाया जाता है, ये भी क्या है? सही है। प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन असत्य है, कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे पहला भी सत्य था, दूसरा भी सत्य था, तीसरा भी सत्य है, तो असत्य कौन सा है? तो भाई साहब इनमें से कोई नहीं, ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं, सभी क्या है? सत्य है, ठीक है। इसमें जितने भी हैं पॉइंट्स सभी क्या है? सभी सत्य हैं, इसलिए इनमें से कोई नहीं जो है वो करेक्ट आंसर होगा 11 नंबर के क्वेश्चन का, ठीक है, 11 नंबर के क्वेश्चन का। नेक्स्ट आइए 12 नंबर का क्वेश्चन। चेचक की परिचर्या से हटने के बाद परिचारिका को फॉर्मेलिन डिहाइड डिहाइड के कितने प्रतिशत घोल से अपने हाथों को साफ करना चाहिए, ठीक है, आ, हाथ से धोना चाहिए, सॉरी घोल से, यहाँ पे हाथ होगा, ठीक है, हाथ को धोना चाहिए या हाथों को धोना चाहिए, ठीक है, हाथों को धोना चाहिए। तो 10%, 30%, 50% या 80%। तो 12 नंबर के क्वेश्चन पे आते हैं। यदि आपको याद नहीं है, यदि नहीं पता है, डोंट वरी, कोई बात नहीं, याद रखिएगा, सीधा सीधा तैयार कीजिए। चेचक की परिचर्या यानी कि ऐसा व्यक्ति जो चेचक के रोगी की पूरी परिचर्या देखभाल करता है, उसको खाना खिलाता है, उसके बिस्तर को साफ कर रहा है, उसके कपड़े धो रहा है, उसको जो भी है उसको नहला रहा है या उसके बॉडी पार्ट्स को पोंछ रहा है, जैसे भी है जो भी उसकी केयर कर रहा है, जब वो उस रूम से बाहर निकलता है, जब वो उस रूम से बाहर निकलता है तो कभी भी जो यहाँ पे परिचर्या कर रहा है उसी को हम क्या कहते हैं, परिचारिका कहते हैं या परिचर्या करने वाला कहते हैं। नॉर्मली जो है यदि फीमेल है तो परिचारिका शब्द हम लोग प्रयोग करते हैं, यदि मेल है तो परिचर्या करने वाला ही हम लोग कहते हैं। तो यदि वो उस रूम से बाहर निकलते हैं, उस रूम से बाहर निकलते हैं तो सबसे पहले उन्हें अपने हाथों को फॉर्मेलिन डिहाइड के घोल से धोना चाहिए, ठीक है, फॉर्मेलिन डिहाइड के घोल से धोना चाहिए, जिससे जो कीटाणु वगैरह हैं जो टच करा है उन्होंने, वो जो है कहीं ना कहीं यदि हाथों में कहीं से स्पर्श से यदि उनके लगे हुए हैं तो वो पूरे के पूरे साफ हो जाएं। क्यों? क्योंकि हाथों को साफ करेंगे तभी वो नहाने जा रहे हैं तो अपने वस्त्र उठा रहे हैं या कोई सामान उठा रहे हैं, जा रहे हैं, दरवाजे को छू रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, यदि वो डोर को भी ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं, खोल रहे हैं बाहर निकलने के लिए, या वॉशरूम में घुसना चाह रहे हैं तो वो भी डोर को खोल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हाथों का ही प्रयोग वो सर्वाधिक करते हैं। तो वो हाथों को जो है फॉर्मेलिन डिहाइड के घोल में यदि धो लेते हैं तो कहीं ना कहीं हाथ उनके जो है कंपैरेटिवली थोड़े स्वच्छ हो जाते हैं और कहीं ना कहीं वो फिर अपने जो सामानों को की सुरक्षा है जिसके लिए या अपनी सुरक्षा है जिसके लिए वो स्नान करने जा रहे हैं या कुछ भी करने जा रहे हैं तो अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। तो इसमें जो है कितने प्रतिशत ये घोल होना चाहिए, तो सीधा सीधा फैक्ट आधारित क्वेश्चन है, याद रखिएगा टेन प्रतिशत घोल में, यानी कि दस प्रतिशत का घोल तैयार करेंगे और उससे अपने हाथों को धोएंगे, याद रखिएगा, ठीक है। बारह नंबर का क्वेश्चन है, ए करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर का क्वेश्चन, ठीक है, हमने बारह किया था, यस। तेरह नंबर का क्वेश्चन बिल्कुल फैक्ट आधारित है। एडवर्ड जेनर द्वारा किस रोग के टीके का आविष्कार किया गया? एडवर्ड जेनर द्वारा किस रोग के टीके का आविष्कार किया गया? खसरा, चिकन पॉक्स, चेचक या मलेरिया? I hope आप लोगों को ये आंसर आता होगा। एडवर्ड जेनर द्वारा, याद रखिए, किस रोग के टीके का आविष्कार किया गया, ठीक है, किस रोग के टीके का आविष्कार किया गया? तो ये चेचक के जो है वो टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर के द्वारा किया गया। एक प्रश्न हमने पहले ही लिया था, अगर मैं पूछूं कि ये आविष्कार कब किया गया, कब किया गया, तो याद रखिएगा सत्रह सौ अंठानवे में, ठीक है, कब किया गया? सत्रह सौ अंठानवे में एडवर्ड जेनर के द्वारा चेचक के टीके का आविष्कार किया गया था, याद रखिएगा। तेरह नंबर के क्वेश्चन का आंसर। चौदह नंबर पे आने से पूर्व ये जो है वो एडवर्ड जेनर है, ठीक है, वैक्सीन अगेंस्ट smallpox, ठीक है, चेचक के टीके का आविष्कार, वैक्सीन अगेंस्ट smallpox, चेचक के टीके का आविष्कार करने वाले ये हमारे हैं एडवर्ड जेनर, इनको आप देख लीजिए। इन्होंने जो है आपको सुरक्षा दिया है, इन्होंने हमें सुरक्षा दिया है और आज भारत जो है कहीं ना कहीं इस टीके के कारण बहुत सुरक्षित है। अदरवाइज तो चेचक जो है आज हम लोग कोविड की महामारी को हमने तो अपनी नज़रों के सामने देखा, चेचक की महामारी भी कुछ ऐसी ही थी, यदि आप स्टोरी सुनेंगे तो वो महामारी भी कुछ ऐसी ही थी जिसको देखते हुए इस तरीके के टीके का आविष्कार जेनर महोदय के द्वारा किया गया, ठीक है।